हेलो दोस्तों, नमस्कार एंड वेलकम. दोस्तों लास्ट वीडियो में हम लोगों ने BINOMIAL THEOREM के बारे में डिस्कस किया था। हमने देखा था कि भाई हम किस तरह से x प्लस ए की पावर n को एक्सपेंड कर सकते हैं और उसकी मदद से हम कई सारे फॉर्मूले को भी डिराइव कर सकते हैं। दोस्तों आज हम BINOMIAL THEOREM में और भी कई चीज़ों को डिस्कस करेंगे, लाइक MULTINOMIAL THEOREM और BINOMIAL THEOREM for any index. इसके बारे में हमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है x प्लस ए की पावर n में हम ये मानते थे कि भाई n is a natural number, तो लेकिन अब यहाँ पर नेचुरल नंबर की बाध्यता नहीं रहेगी। यहाँ पर x प्लस ए की पावर n, जहाँ n आपका कोई भी नंबर हो सकता है, तो किसी भी इंडेक्स के लिए हम BINOMIAL THEOREM को एक्सपेंड करना भी सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं MULTINOMIAL THEOREM से। देखिए सबसे पहले मैं BINOMIAL THEOREM को दूसरी फॉर्म में लिखने की कोशिश करता हूँ। जैसे x प्लस ए की पावर n है, इसको हमने डिस्कस किया था कि भाई हम इसको summation r is equals to zero से लेकर n, n C r x की power n minus r a की पावर are की फॉर्म में हम इसको लिख सकते हैं। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा डिफरेंट फॉर्म में, अ, लिखने की कोशिश करता हूँ। जैसे सपोज करो मैं एक काम करता हूँ, मैं n को दो पार्ट में डिवाइड कर देता हूँ। अगर मैं n को दो पार्ट में डिवाइड कर दूंगा तो एक हो गया r और एक मान लिया s, ठीक है ना। अब मैं मान लेता हूँ कि भाई जैसे यहाँ पर हमने x n को दो पार्टों में किस तरह से डिवाइड किया था, हमने मा-, इसको n माइनस आर और r में डिवाइड किया था, दोनों का सम आपका कितना आया था, n आया था। तो इसी तरीके से मैं एक काम करता हूँ कि मैं n माइनस आर की जगह पे मैं s रख देता हूँ, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला है कि भाई n माइनस आर की जगह पर आप क्या रख देंगे, s रख देंगे, तो क्या होगा, ठीक है ना। तो अब आप इसको देखें, ये हो जाएगा भाई r बराबर आपका जीरो से लेकर n आ जा रहा है। तो मैं एक काम करता हूँ, n माइनस आर की जगह पे मैं s रख देता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक, एक काम करता हूँ, इसको ऐसे लिख लेता हूँ, r plus s, okay, r plus s बराबर n, जो भी इसका सम आएगा, ठीक। और एन सी, देखिए आप r है, r की जगह पर आप क्या रख देंगे, n माइनस एस, ओके। और x की जगह पे आपने यहाँ पर, सॉरी, n माइनस आर की जगह पर आपने क्या रखना है, s रखना है r, और a की पावर आपका कितना हो जाएगा, r हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा भाई समेशन r प्लस एस बराबर होता है n, n C n minus s को we can write n C s, x की पावर s और a की power r, okay. So summation r plus s बराबर n बराबर ये हो जाएगा, देखिए ये हो जाएगा n factorial divided by s factorial, ठीक है ना, और n minus s factorial, n minus s factorial हम इस तरह से लिख लेंगे। तो x की पावर s और a की पावर r, ठीक है। आई होप कि यहाँ पर तक आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है, नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा भाई समेशन r प्लस एस बराबर आपका n, n factorial divided by s factorial. देखिए n माइनस एस क्या है आपका, n माइनस एस अगर आप इस, इस, अ, टर्म से देखें तो ये आपका कुछ नहीं है, ये आपका आर फैक्टोरियल है, ठीक है ना। तो ये हो गया भाई x की पावर s और a की पावर r, ठीक। तो ये आपकी एक अनदर फॉर्म है, ठीक है। यहाँ पर से आप इस चीज़ को ध्यान में ले, अ, लिख लें कि This is another form of binomial expansion या BINOMIAL THEOREM, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो इसका जनरल टर्म आएगा वो आप ध्यान में रखिए, जो इसका जनरल टर्म है वो आपका कितना है, ये है n factorial divided by s factorial r factorial x की पावर एस और ए की पावर आर. इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर से सब हम जानते हैं कि भाई x प्लस ए की पावर n में जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स होंगे वो कितने होते हैं, n प्लस वन। इसको हम यहाँ से भी प्रूव कर सकते हैं। देखिए n बराबर है r plus s. Now r और जो s हैं वो वैल्यू लेते हैं आपकी, कितनी वैल्यू ले सकते हैं, जीरो से लेके आपकी n तक की वैल्यू को ले सकते हैं। इसी तरह से s बराबर जीरो से लेके n तक वैल्यू ले सकते हैं, ठीक है ना। तो हमें इस तरह से बताना है कि भाई r और s के कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे कि भाई वैल्यू उसका जो सॉल्यूशन है वो कितना है, n आई, यानी दोनों का जो सम है वो क्या है, एन आई। तो इसको सॉल्व करने का तरीका मैंने पिछली वीडियो में भी बताया। अगर आप मेरी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन की वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको मैंने इस तरह के क्वेश्चन बताए थे कि भाई जैसे x one plus x two से लेके एक्स आर बराबर आपकी एन है, okay, x one plus x two बराबर एक्स आर बराबर अगर एन है तो आपको बताना है कि भाई total number of non negative integral solution of this equation, तो वो क्या होते थे, वो ये ऐसे होते थे, ये होते थे n plus r minus one C r minus one, okay. ये इसी तरह का क्वेश्चन है कि आपके पास सपोज करो एन मैंगोज हैं और उसको आर लोगों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपके पास कितने मैंगोज हैं, एन है, और आपके पास लोग कितने हैं, दो हैं, तो उनके बीच में अगर आप इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ये हो जाएगा एन प्लस आर की जगह पर हो जाएगा two minus one C two minus one, यानी आपका कितना हो जाएगा n plus one C one which is nothing but n plus one. तो यहाँ पर से हमें पता लग गया कि भाई इसमें जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स होंगे वो कितने होंगे, एन प्लस वन ही होंगे, ओके। तो अब इसी के बेस पर हम MULTINOMIAL THEOREM को डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स MULTINOMIAL THEOREM को डिस्कस करने से पहले हमने जो BINOMIAL THEOREM है उसको हम दोबारा से इस टाइप की फॉर्म में अगर लिखें, x one plus x two की पावर एन, जिसका, जिसको हमने अभी डिस्कस किया था, जहाँ पर यहाँ पर हो जाएगा भाई देखिए R one plus R two बराबर कितना होना चाहिए, एन होना चाहिए। ये हो जाएगा देखिए n factorial divided by R one factorial, और ये आपका कितना हो जाएगा R one factorial R two factorial, x one की पावर कितना हो जाएगा आर वन और एक्स टू की पावर कितना हो जाएगा are to हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं, दोबारा से इस टाइप की फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे अभी हमने फॉर्मूला बताया था ना एक्स प्लस ए की पावर एन का, तो उसको हम इस तरीके से हम इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है ना। जहां पर एन को हमने क्या किया, दो पार्टों में डिवाइड किया है, यानी एक्स वन आपका आर वन टाइम्स और एक्स टू बराबर आपका कितना आ रहा है, are two times आ रहा है। तो देखो दोस्तों, हमें इसी फॉर्मूले को अगर मैं जनरलाइज कर दूं, अगर सपोज करो मैं इसकी जगह पे x one plus x two से लेकर आपका एक्स के यानी एक मल्टीनोमियल एक्सप्रेशन ले लूँ और मैं उसको अगर जब जनरलाइज करूँगा तो अब बताइए उसका फॉर्मूला क्या होना चाहिए। इसी के बेस पर ये होना चाहिए R one plus R two से लेकर आपका कितना हो जाएगा, आपका आर के, ओके, और यहाँ पर आ जाएगा आपका एन फैक्टोरियल, इस सब के जो सम होगा वो कितना होगा, एन होगा, divided by R one factorial R two factorial से लेकर आपका कितना हो जाएगा R K factorial into X one की power R one, X two की पावर are to से लेकर हो जाएगा एक्स के की पावर आर के। ओके, तो ये आपका हम कह सकते हैं MULTINOMIAL THEOREM का फॉर्मूला है। ओके, आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। हमने BINOMIAL THEOREM को एक दूसरी फॉर्म में लिखा, इस टाइप की फॉर्म में लिखा। ओके, ये BINOMIAL THEOREM की सेकंड फॉर्म है। इसी को हमने क्या कर दिया, जनरलाइज कर दिया। यहाँ पर ध्यान रहे कि आर वन और are to का जो सम है वो कितना एन के बराबर है। तो यहाँ पर R one plus R two से लेकर आर के का जो सम होगा वो कितना होता है, एन होता है। जो कि आपको पता है कि भाई एक BINOMIAL THEOREM की या किसी भी आप ट्राइनोमियल थ्योरम की जो खासियत है वो यही है कि सम जो पावर है, पावर का जो सम होता है वो टोटल पावर के बराबर होता है। जो पावर का सम अगर सपोज करो एक्स प्लस ए की पावर एन है तो जो पावर्स होती हैं वो इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट होती हैं कि उनका सम हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी वही है कि हमने क्या कर दिया, एक्स वन की power R one, X two की पावर are to हो गई, लेकिन इनका जो सम है वो हमेशा क्या आएगा, एन आएगा। अब फिर से देखिए कि इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे। अब देखिए, अब यहाँ पर अ, क्योंकि वहाँ पर तो हमें पता था कि भाई एक्स प्लस ए की पावर एन में एन प्लस वन टर्म होते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें इतना ईजी नहीं निकालना, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी क्या होगा, वही फॉर्मूला अप्लाई होगा कि R one plus R two से लेकर आपका आर के बराबर है एन। तो ये उसी टाइप का फॉर्मूला है, the number of integral solution which satisfy this given equation, ठीक है ना। यानी आर वन और are to से लेकर आर के की कितनी वैल्यू ऐसी होंगी जो कि इसको सेटिस्फाई करेगी, जिनका सम हमेशा क्या आएगा, एन आएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपके टोटल टर्म कितने हैं, आपके एन है, मतलब सॉरी जो एन है तो ये हो जाएगा भाई N plus K minus one C K minus one, ठीक है ना। तो इसमें जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे तो इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म आपके कितने आ जाएँगे, N plus K minus one C K minus one. Okay, अब देखिए इसी, आ, इसी का हम उपयोग करेंगे। देखिए इसी फॉर्मूले का उपयोग करके, जैसे सपोज करो हमारे पास एक, आ, एक क्वेश्चन है, जैसे two x minus Y plus four Z की पावर ट्वेल्व। अब आपको बताना है कि इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे। देखिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पर two x minus Y plus four Z की पावर ट्वेल्व को आपने बताना है कि इसमें नंबर ऑफ टर्म कितने होंगे। तो ये किसका एग्जाम्पल है, एक मल्टीनोमियल है, ट्राइनोमियल का एग्जाम्पल है। अब आपको पता है कि भाई सपोज करो मैं मानता हूँ R one plus R two plus R three बराबर क्या मान लेता हूँ, ट्वेल्व मान लेता हूँ, क्योंकि इसमें तीन है तो यानी R one plus R two plus R three. अब ये क्वेश्चन वही है कि भाई इसका नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन, ठीक है ना, इस इक्वेशन के नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन तो कितने हो जाएंगे भाई, ट्वेल्व प्लस, क्योंकि ये तीन है तो twelve plus three minus one C three minus one, तो ट्वेल्व प्लस थ्री यानी कितना हो जाएगा आपका, ट्वेल्व में से इलेवन यानी कितना हो जाएगा ये फोर्टीन सी टू, और फोर्टीन सी टू कितना हो जाएगा भाई, fourteen into thirteen divided by two, तो थर्टीन सेवन जा कितना हो गया, तो नाइन्टी वन। तो अब देखिए कितना ईजी हो गया है, ठीक है ना। तो two x minus y plus four z की पावर ट्वेल्व में जो टोटल नंबर ऑफ टर्म होंगे वो आपके कितने होंगे, नाइन्टी वन। तो आप इसी तरीके से बहुत ईजिली अब जैसे सपोज करो आपके पास इक्वेशन आ गया भाई three x plus four y minus six z plus seven k की पावर है माना फोर है। अब आप बताइए कि इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म कितने होंगे, ये किसका एग्जांपल है, फिर से मल्टीनोमियल इक्वेशन का एग्जांपल है। तो आप इसको बहुत इजीली आप इस फॉर्मूले की मदद से सॉल्व कर सकते हैं। तो फिर क्या होगा, R one plus R two plus R three plus R four बराबर है फोर, तो आपने बताने की the number of non integral solution of given equation, तो कितने हो जाएंगे बताओ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है बराबर फोर है, तो ये हो जाएगा भाई four plus four minus one C four minus one. तो देखिए कितना इजी हो गया ना, तो four plus four minus one यानी कितना हो गया भाई, एट माइनस वन यानी सेवन सी थ्री। तो इसके जो टोटल नंबर ऑफ टर्म होंगे आपके कितने होंगे, सेवन सी थ्री, यानी जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे तो इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, सेवन सी थ्री। तो बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए MULTINOMIAL THEOREM कहाँ कहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखिए सपोज करो आपके पास एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन है two x plus y plus three z की पावर टेन है, ओके। आपको बताना है write the general term in the expression of two x plus y plus three z and also find, आपको क्या करने हैं एक्स स्क्वायर वाई की पावर फाइव और जेड की पावर थ्री, इसके आपने क्या निकालने हैं, कोफिशिएंट भी निकालने हैं। तो देखिए बिना अगर आपको मल्टीनोमियल थ्योरम की अगर आपको जानकारी नहीं है तो ये क्वेश्चन बहुत ही टिपिकल हो जाता है। तो देखिए सबसे पहले तो इसका जनरल टर्म निकालिए, इसका जनरल टर्म क्या हो जाएगा बताइए। अब हम जैसे जानते हैं भाई क्या होगा, R one plus R two plus R three, तीनों का सम कितना आना चाहिए, टेन आना चाहिए, ठीक है ना। अब आपको पता है भाई एक्स वन एक्स टू और एक्स थ्री, तो एक्स वन यानी टू एक्स की पावर कितना हो जाएगा आर वन, अच्छा सब <clears throat> पहले इसको लिख लेते हैं, ये हो जाएगा भाई कितना, एन की जगह पर आपका कितना है ten factorial divided by R one factorial, फिर R two factorial, R three factorial, और इसके बाद आपका देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा भाई टू एक्स की पावर आर वन, वाई की पावर are to और थ्री जेड की पावर आर थ्री। तो ये इसका क्या हो गया, अब आप देख सकते हैं ये इसका पार्ट, अंदर का पार्ट क्या है इसका जनरल टर्म है, ठीक है ना, ten factorial divided by R one factorial, R two factorial, R three factorial. तो अगर मैं समेशन को हटा दूं तो ये एक्चुअली क्या है इसका जनरल टर्म है, ठीक है ना। तो अब एक काम करते हैं, इसको मैं लिख लेता हूँ, ये हो जाएगा ten factorial divided by R one factorial, R two factorial, R three factorial, इसको मैं लिख सकता हूँ, देखिए टू की पावर आर वन, एक्स की पावर आर वन, ठीक है, वाई की पावर are to और थ्री की पावर आर थ्री, जेड की पावर आर थ्री, ठीक है ना। अब आपसे क्या कह रहा है कि आपको किसका कोफिशिएंट चाहिए, x की पावर टू, वाई की पावर फाइव, जेड की पावर थ्री। इसका मतलब है कि आर वन बराबर कितना रखना पड़ेगा, टू रखना पड़ेगा, ठीक है, और are to बराबर आपको रखना पड़ेगा फाइव और आर थ्री बराबर आपको रखना पड़ेगा थ्री। तो आप यहाँ पर इसको रख दीजिए। तो यहाँ पर अगर आप इसको रखेंगे तो ये हो जाएगा भाई टेन फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय, देखिए आर वन रखना है two factorial, five factorial and then three factorial, और इसके बाद अब देखिए टू की पावर आर वन, टू की पावर आर वन का मतलब है टू की पावर टू इंटू, फिर इसके बाद देखिए थ्री है, थ्री यहाँ पर ये थ्री है तो थ्री की पावर आपका कितना है, आर थ्री है, तो थ्री की पावर एक्चुअली कितना हो गया थ्री। और फिर जो आपको चाहिए क्या क्या चाहिए आपको, एक्स स्क्वायर, वाई की पावर फाइव और जेड की पावर थ्री, ठीक है ना। सिंपली आपने R one, R two, R three की वैल्यू को यहाँ पर रख देना है क्योंकि हमें इसका कोफिशिएंट निकालना है, ठीक है ना। तो इसका कोफिशिएंट क्या होगा, ये वाला पार्ट है, तो ये वाला पार्ट आपका कितना हो गया भाई टेन फैक्टोरियल, टू की पावर टू ये हो गया फोर, <clears throat> ये हो गया ट्वेंटी सेवन, और फिर टू इंटू, अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, five into four into three into two into आपका कितना हो जाएगा थ्री फैक्टोरियल अगेन कितना होता है थ्री इंटू टू होता है, ठीक है ना। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों अब इसके बाद आता है middle term in a binomial expansion. देखिए ध्यान रहे कि अगर जब आप एक्स प्लस ए की पावर एन को एक्सपेंड करते हैं तो उसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने आते हैं आपके, एन प्लस वन आते हैं, ठीक है ना। तो इस पर भी ये किस पर डिपेंड करेगा, एन पर डिपेंड करेगा, एन इवन है या ऑड है। तो देखिए ध्यान से, अगर एन की वैल्यू इवन हो, अगर एन की वैल्यू इवन हो तो एन प्लस वन आपका क्या होगा, ऑफ कोर्स ये क्या होगा, ऑड होगा, ठीक है ना। तो अगर आप एन प्लस वन अगर आपका ऑड है तो आप इसका जो मिडिल टर्म होगा वो मिडिल टर्म क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा n by two plus one, ठीक है। आप ध्यान में रखिए, सपोज करो एन बराबर है अगर आपका सिक्स है, एन बराबर आपका कितना है सिक्स है, तो इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो जाएंगे, वो हो जाएंगे सेवन। तो अगर आपको इसका मिडिल टर्म निकालना है तो मिडिल टर्म कितना हो जाएगा भाई, six by two plus one, तो ये हो जाएगा आपका फोर्थ टर्म, यानी फोर्थ टर्म इसका क्या होगा, मिडिल टर्म होगा, ठीक है ना। तो अगर एन ऑड है, अगर एन आपका कितना है ऑड है, तो उस केस में क्या होगा, एन प्लस वन क्या हो जाएगा, इवन हो जाएगा। तो इस केस में आपके क्या होंगे, इसके दो मिडिल टर्म आएंगे, ठीक है ना। तो एक आपका कितना हो जाएगा भाई, n plus one by two, एक तो ये होगा, और एक हो जाएगा भाई n by two, n plus one by two plus one, ठीक हो गया ना। यानी इसके दो आपके क्या आएंगे, मिडिल टर्म आएंगे, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एन बराबर अगर आपका सपोज करो सेवन है तो इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, एट होंगे। तो पहला तो आपका कितना हो जाएगा, जो पहला जो टर्म है वो हो जाएगा भाई तो जो इसका पहला टर्म हो जाएगा कितना हो जाएगा? एट बाई टू, कहने का मतलब पहला मिडिल टर्म हो जाएगा एट बाई टू और दूसरा होगा eight by two plus one, यानी आपका कितना हो गया फोर्थ और फिफ्थ। तो फोर्थ और फिफ्थ इसके क्या होंगे? दो मिडिल टर्म होंगे। ओके, तो इस तरीके से हम middle term in a binomial expansion को फाइंड आउट करते हैं। दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है greatest term in the expansion of x plus a की पावर एन। अब मैं इसकी आपको मेथड बता देता हूँ जिससे आपको बहुत ईजी हो जाएगा सॉल्व करना। तो देखिए सबसे पहले हम इसका क्या करते हैं, जनरल टर्म निकालते हैं। जनरल टर्म आपका कितना होता है भाई, टी आर प्लस वन। तो टी आर प्लस वन कितना होता है, एन सी आर एक्स की पावर एन माइनस आर और ए की पावर आर. ओके, और इसके बाद हम टी आर टर्म भी निकालेंगे। तो भाई टी आर टर्म में क्या करना पड़ेगा, आर की जगह पे आर माइनस वन रखना पड़ेगा। तो N C R minus one, x की एक्स यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक्स की power n minus r plus one और ए की पावर कितना हो जाएगा, आर माइनस वन, ठीक है ना। तो पहला स्टेप तो क्या होगा कि हम इसको निकालेंगे, ठीक है ना। इसके बाद इसके बाद जो दूसरा स्टेप इसमें रहेगा, हम क्या करेंगे, T R plus one upon T R निकालेंगे और इसको ग्रेटर देन वन पुट करेंगे, ठीक है ना। इसके बाद हमें क्या, जो इसके बाद जो तीसरा जो स्टेप रहेगा, तीसरे के स्टेप में हमारी जो आर की वैल्यू है वो ग्रेटर देन एम और ग्रेटर लेस देन एम की फॉर्म में आएगी, ठीक है ना। इसको आप ध्यान में रखना है कि आप इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करेंगे फॉर आर, आर की वैल्यू के लिए आप इसको सॉल्व करेंगे तो या तो ग्रेटर देन एम आएगी या तो लेस देन, इस टाइप की फॉर्म में आ सकती है, ठीक है ना। तो इसके अंदर आपके दो केसेस बनेंगे, या तो एम आपका क्या आएगा, इंटीजर आएगा, ठीक है ना, या तो आपका क्या आएगा, नॉन इंटीजर आएगा, या तो इंटीजर होगा या फिर आपका क्या होगा, नॉन इंटीजर होगा, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखेंगे। अगर ये इंटीजर आता है, ध्यान रहे, अगर ये इंटीजर आता है तो हम m plus one th term और एम टर्म, यानी एम एथ और m plus one th term, ये आपकी क्या होगी, आर की जगह पे हम एम और m plus m m one रख देंगे तो वही इसकी क्या होगी, ग्रेटेस्ट वैल्यू होगी। ध्यान में रखें कि अगर r is greater than suppose करो फाइव आ गया, सपोज करो आर की वैल्यू ग्रेटर देन फाइव आ गई, तो फाइव और सिक्स, तो आप आर बराबर क्या रखेंगे, फाइव रखेंगे और सिक्स रखेंगे, तो फिफ्थ टर्म और सिक्स टर्म इसकी क्या होगी, ग्रेटेस्ट वैल्यू होगी, ठीक है ना। तो इसके, इसका मतलब है कि इन दोनों के मैग्नीट्यूड सेम होंगे और इनकी दो ग्रेटेस्ट वैल्यू होगी, ठीक है ना। लेकिन सपोज करो अगर ये नॉन इंटीजर आता है तो नॉन इंटीजर वाले केस में क्या होगा, उसमें आप उसका क्या करेंगे, इंटीग्रल पार्ट लेंगे। इंटीग्रल पार्ट सपोज करो क्या आता है, के आता है, तो उसकी जगह पे के प्लस वन लिख देंगे, ठीक है ना। तो के प्लस वन उसकी क्या होगी आपकी, हम कह सकते हैं कि उसका हाईएस्ट वैल्यू होगी, ठीक है ना। फिर से आप देख लीजिए greatest term in the expansion of x plus a की पावर एन में आपको क्या करना है, सबसे पहले आप टी आर प्लस वन निकालेंगे, फिर टी आर निकालेंगे, फिर दोनों का रेशियो ग्रेटर देन वन रख देंगे, फिर इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करेंगे आर के लिए। आर की दो वैल्यू हो सकती है, आर ग्रेटर देन वन हो सकता है, r is less than m हो सकता है, कोई भी आया इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मेनली ये है कि एम इंटीजर है या नॉन इंटीजर है। अगर एम इंटीजर है तो आर की वैल्यू हम क्या रखेंगे, एम रखेंगे और एम प्लस वन रखेंगे, दोनों ही वैल्यू पर आपका क्या होगा, उसकी वैल्यू क्या होगी, बराबर होगी और वो ग्रेटेस्ट वैल्यू होगी, ठीक है ना। लेकिन अगर सपोज करो आर नॉन इंटीजर आता है, अगर नॉन इंटीजर आता है तो हम उसका क्या करेंगे, इंटीग्रल पार्ट लेंगे और उसको के प्लस वन लिख देंगे। जैसे सपोज करो इंटीग्रल पार्ट अगर के आता है तो उसकी जगह पे क्या रख देंगे, के प्लस वन रख देंगे। जैसे सपोज करो आर सपोज करो सपोज करो ग्रेटर देन आ गया या are is less than आ गया, सपोज करो मैं कहता हूँ 5.3 आ गया, ठीक है ना, तो या 5.3 आ गया। तो 5.3 का मतलब कितना है भाई, 5.3 का मतलब सीधा सीधा है कि जो k है, जो इसका इंटीग्रल पार्ट है आपके कितना 5 है, तो आप क्या कर देंगे 5 प्लस 1 कर देंगे, यानी k प्लस 1 यानी कितना हो जाएगा भाई, 5 प्लस 1 कितना होता है, 6 होता है, तो 6 टर्म होगा वो क्या होगा, इसका ग्रेटेस्ट टर्म होगा, ठीक है ना। तो आ, आपने क्या करना है फिर आर की जगह पे क्या रख देना है, 6 रख देना है। समझ में आया? आप क्या करेंगे, जो इसका जो 5.3 आ रहा है, जो कुछ या कुछ भी हो सकता है, 5 होल वन बाई थ्री हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो आप इसका क्या करेंगे भाई, इंटीग्रल पार्ट देखेंगे, इंटीग्रल पार्ट में आप क्या कर देंगे, 1 ऐड कर देंगे, तो आर की जगह पर आप वही वैल्यू को रखेंगे, तब आपकी क्या आ जाएगी, ग्रेटेस्ट वैल्यू आ जाएगी। तो I hope इसका आपको पैटर्न समझ में आ गया होगा। इसका मैं क्वेश्चन कराता हूँ, उससे बहुत ईजिली आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन है, find the greatest term in the expansion of one plus x की पावर 10 है। आपको बताना है कि इसमें जो ग्रेटेस्ट टर्म है वो क्या होगा जब एक्स की वैल्यू होती है टू बाई थ्री, ठीक है ना। तो ये वैसा ही क्वेश्चन है। सबसे पहले इसका जनरल टर्म निकालो, T R, T R plus one कितना हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा टेन सी आर और एक्स की पावर are, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद हो जाएगा भाई टी आर, टी आर की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी ten C R minus one और इसके बाद हो जाएगा एक्स आर माइनस वन, ठीक है ना। अब आपने क्या करना है, इन दोनों का रेशियो निकालना है, ये हो जाएगा T R plus one upon T R, इसकी जो वैल्यू है शुड बी क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन 1 होनी चाहिए। तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा भाई देखो टेन सी आर एक्स की power R divided by ten C R minus one x की पावर आर माइनस वन, ठीक है ना, it should be greater than 1। Now solve this inequality, ये हो जाएगा भाई देखो ten factorial divided by R factorial, इसके बाद होता है भाई टेन माइनस आर फैक्टोरियल, ठीक है ना। और एक्स की पावर आर, देखो एक्स की पावर एक्स आर से एक्स की पावर आर कट जाएगा, ये कट जाएगा, तो ये बच जाएगा आपका, यहाँ पर हो जाएगा एक्स की पावर माइनस वन, तो ऊपर चल के कितना हो जाएगा एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। और डिवाइडेड बाय फिर से यहाँ पर आना चाहिए ten factorial divided by R minus one factorial, और ये हो जाएगा देखिए ten minus R plus one factorial, ठीक है ना, ग्रेटर देन 1। मैं इसको जल्दी जल्दी सॉल्व कर रहा हूँ, मैं ज़्यादा समय नहीं देना चाहता हूँ क्योंकि आगे भी कुछ कई सारे टॉपिक हैं जिसके बारे में डिस्कस करना है। तो आप इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो देखिए आर को आर फैक्टोरियल ये तो ऊपर चला जाएगा, आर माइनस वन फैक्टोरियल हो जाएगा। इसको अगर आप थोड़ा सा खोलें तो हो जाएगा भाई देखो ten minus R plus one और इसके बाद हो जाएगा टेन माइनस आर फैक्टोरियल. देखिए इसको सॉल्व करना अब आपको आना चाहिए क्योंकि अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी हैं तो मैंने कई सारे क्वेश्चन इस टाइप के सॉल्व किए हैं, तो वहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है ना। तो आर है, आर को मैं क्या लिख लेता हूँ, आर फैक्टोरियल को लिख लेता हूँ R into R minus one factorial, और इसके बाद हो जाएगा भाई टेन माइनस आर फैक्टोरियल, ठीक है ना। इसके आगे यहाँ पर आ जाएगा ग्रेटर देन 1 का साइन, थोड़ा कंजेस्टेड होगा, थोड़ा चला लेना इसको, ठीक है ना, एडजस्ट कर लेना आप ग्रेटर देन 1, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, देखो आर माइनस वन फैक्टोरियल से आर माइनस वन फैक्टोरियल कट गया और फिर ये भी कट गया, तो बचा गया, बचा ये ten minus R plus one, Is upon r is greater than one. इसको अगर आप इधर ले जाओ तो ये हो जाएगा भाई देखो ten minus r plus one है, ten minus r plus one, ठीक हो गया, कोई बात नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये हो जाएगा भाई eleven minus r is greater than हो जाएगा आर, तो इसके बाद हो जाएगा भाई two r is less than eleven, ठीक है ना। तो two r is less than, देखो eleven by two, eleven by two actually कितना होता है, डिवाइड करो तो, डिवाइड करोगे तो सॉरी इसमें थोड़ा गल, एक गल, गड़बड़ हो गई, यहाँ पर से एक्स में हम मिस कर गए, तो यहाँ पर हो जाएगा देखो ये हो गया एक्स, ठीक हो गया एक्स, यहाँ पर हम सॉरी एक्स को भूल गए थे, तो यहाँ पर अब एक्स की वैल्यू भी है, तो ये हो जाएगा देखो eleven minus r, eleven minus r और इंटू देखो एक्स की वैल्यू आपको क्या रखेगी भाई टू बाई थ्री रखो, two by three is greater than कितना हो जाएगा आर हो जाएगा, ठीक है ना, आ, कोई ज़्यादा इशू नहीं है, minus two r is greater than कितना हो जाएगा three r, so the five r is less than हो जाएगा इलेवन, तो r is less than sorry ये हो जाएगा ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू डिवाइडेड बाई आपका कितना हो जाएगा फाइव, ठीक है ना। अब ट्वेंटी टू डिवाइडेड बाई देखो अगर आप इसको देखें तो ये हो जाएगा देखो फोर पॉइंट पाँच चक्को होता है बीस, पाँच चक्को देखो फोर पॉइंट फोर आ रहा है, ठीक। अगर आप देखें तो आर की वैल्यू आ रही है लेस देन फोर पॉइंट फोर, तो देखो जो यहाँ पर जो m है, m कितना आया आपका 4.4, तो m आपका क्या है नॉन इंटीजर है, तो नॉन इंटीजर है तो इस केस में क्या होगा कि आप इसका क्या लेंगे इंटीग्रल पार्ट लेंगे, तो इंटीग्रल पार्ट इसका कितना है आपका 4 है, तो k बराबर आपका कितना आ गया 4 आ गया, तो r बराबर आप क्या रखेंगे k प्लस वन, तो k प्लस वन कितना हो जाएगा 5, तो यानी इस, इसका फिफ्थ टर्म क्या होगा सबसे हाईएस्ट होगा, ठीक है ना। उसकी वैल्यू को आप फाइंड आउट कर लेंगे, कैसे फाइंड आउट करेंगे आप इसकी जगह पे आर की जगह पर आप क्या रख देंगे 5 रख देंगे। तो फ्रेंड जैसे कि मैंने बोला कि इसका फिफ्थ टर्म जो होगा वो हाईएस्ट टर्म होगा, यानी हम क्या करेंगे जो इसका फिफ्थ टर्म है उसको निकाल लेंगे। तो फिफ्थ टर्म यानी कौन सा हो जाएगा, देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं भाई टी आर है, टी आर बराबर आपका कितना था देखा था हमने, ये देखा था भाई ten C r minus one x की पावर आर माइनस वन, तो आर की जगह पर आप क्या रख दो फाइव रख दो, तो हो जाएगा भाई ten C r r minus one यानी कितना हो जाएगा आर में से वन गया, sorry five minus one C five minus one और एक्स की पावर आपका कितना हो जाएगा आर की वैल्यू, आर की जगह पर आप क्या रख देंगे फाइव माइनस वन रख देंगे, तो हो जाएगा भाई टेन सी फोर, ये हो जाएगा एक्स की पावर आपका कितना हो जाएगा फोर, इसके बाद हो जाएगा भाई टेन सी फोर और एक्स की वैल्यू आपकी कितनी है टू बाई थ्री की पावर फोर, ठीक है ना। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो आप समझ में आ गया होगा कि जो इसका फिफ्थ टर्म होगा वो क्या होगा सबसे बड़ा होगा, ठीक है ना। तो यानी हमें ध्यान में रखना है कि आर की वैल्यू आपकी जो लेस देन एम आती है ग्रेटर देन एम आती है, तो एम आपका क्या है इंटीजर है या नॉन इंटीजर। अगर वो इंटीजर होगा तो एम और m plus one वो आपके क्या होंगे, हाईएस्ट टर्म होंगे, ठीक है ना। लेकिन अगर वो नॉन इंटीजर आता है तो हम कह सकते हैं कि सबसे पहले उसका इंटीग्रल पार्ट लेंगे k और k plus one आपका क्या होगा, हाईएस्ट टर्म होगा, यानी हाईएस्ट वैल्यू होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे कि जो k plus one है वो आपकी क्या होगी, हाईएस्ट वैल्यू होगी। उसमें मैंने पीछे r को लिख लिया था, r नहीं, वो एक्चुअली क्या होगा, k plus one एथ जो टर्म होगा, जैसे k इसमें कितना आया था, फोर आया था, जो फिफ्थ टर्म है यानी फिफ्थ टर्म है वो इसका क्या होगा, हाईएस्ट टर्म होगा, ठीक है। दोस्तों कुछ प्रॉपर्टीज है बाइनोमियल कोफिशिएंट की जिसको हमने ध्यान में रखना है। देखिए सपोज करो आपके पास है वन प्लस एक्स की पावर एन बराबर आपने ये होता है n C zero plus n C one x plus n C two x square से लेकर एन सी एन एक्स की पावर एन, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आप x की जगह पे वन रख देंगे तो ये हो जाएगा भाई वन प्लस वन कितना होता है, टू की पावर एन, ये हो जाएगा n C zero plus n C one, x की जगह पर आपने वन रख देना है, ठीक है ना, प्लस से लेकर आपका कितना होता है एन सी एन होता है। तो इस फॉर्मूले को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसी तरह से मैं x की जगह पे अगर मैं माइनस वन रख दूंगा तो ये क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा, और ये हो जाएगा भाई n C zero minus n C one x, x की जगह पे वन रख देना है, प्लस इसके बाद हो जाएगा एन सी टू, और ये प्लस माइनस करके चलता रहेगा माइनस वन की पावर एन, और ये कितना हो जाएगा एन सी एन, ठीक हो गया। इस दूसरे पार्ट को भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों जैसे हमने अभी डिस्कस किया कि भाई n C zero n C one से लेकर आपका एन सी एन है, इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है आपकी टू की पावर एन, ओके। इसी तरह से अभी हमने डिस्कस किया n C zero minus n C one से लेकर आपका प्लस एन सी टू से लेकर चलता रहता है माइनस वन की पावर एन, एन सी एन बराबर होता है ज़ीरो। अभी हमने डिस्कस किया। अगर मैं इस इक्वेशन को मैं ऐड कर दूं तो ऐड करेंगे तो देखिए जितने भी ऑड टर्म है, यानी हम कह सकते हैं कि एन सी वन है, एन सी थ्री है, सब कैंसिल आउट हो जाएंगे। ये हो जाएगा एन सी ज़ीरो, फिर इसके बाद आ जाएगा एन सी टू, ऐसे करके चलता रहेगा, बराबर आपका कितना हो जाएगा टू की पावर एन। सो ये हो जाएगा n C zero plus n C two से लेकर आपका <clears throat> चलता रहेगा, ये हो जाएगा टू की power n divided by two, that is two की power n minus one. Similarly अगर आप इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर वन में से इक्वेशन नंबर टू को अगर आप सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा टू एन सी वन। देखिए n C zero, n C zero, n C two जितने भी टर्म्स है कट जाएंगे, तो ये हो जाएगा n C, n C one, n C three से लेकर ये चलता रहेगा, is equals to again आपका कितना हो जाएगा टू की power n, and now n C one plus n C three, n C five, ऐसे चलता रहेगा, बराबर होता है टू की पावर एन माइनस वन। तो ये दो रिजल्ट भी आपके बड़े इंपॉर्टेंट है। N C zero plus n C two से लेके एन सी फोर चलता रहेगा, इसकी जो वैल्यू होती है होती है टू की power n minus one. Similarly n C one plus n C three plus n C five से लेके टू की से लेके चलता रहेगा, तो इसकी वैल्यू भी क्या होती है टू की पावर एन माइनस वन होती है। या हम कह सकते हैं, कह सकते हैं इसको the sum of odd terms and the sum of even term both are equals to two की पावर एन माइनस वन।
इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों वो है BINOMIAL THEOREM for any index. तो इसको हम डिस्कस कर लेते हैं एक बार। सपोज करो अब इस समय पे n कोई आपका रेशनल नंबर है, यानी n is a element of any rational number and let suppose करो x आपका क्या है, एक रियल नंबर है, और इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मॉड x should be क्या होना चाहिए, लेस देन वन, ठीक है ना। मॉड x की वैल्यू आपकी क्या होनी चाहिए, लेस देन वन, तभी जाके फॉर्मूला आपका सक्सेसफुल है। ये हो जाएगा वन प्लस एक्स की पावर एन बराबर होता है one plus n x plus n into n minus one upon two factorial से लेकर आपका क्या हो जाएगा x square plus n into n minus one n minus n into n minus one n minus two upon कितना हो जाएगा आपका ये थ्री फैक्टोरियल एक्स क्यूब, और तो ऐसे करके चलता रहेगा, ठीक है ना। यहाँ पर आप ध्यान रखें कि यहाँ पर N C zero N C one नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो एन है वो एन क्या आपका रेशनल नंबर है। तो आपको क्योंकि पता है कि भाई जो N C zero N C one N C two होता है वो आपका नेचुरल नंबर पे ही चलता है, यानी एन की वैल्यू नेचुरल नंबर होनी चाहिए तभी जाके वो चलता है। आपको पता है कि वन बाई टू के लिए डिफाइंड नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हो जाएगा one plus n x plus n into n minus one upon two factorial. तो ऐसे चलता रहेगा। तो लास्ट में जो इसका आर एट टर्म आएगा वो क्या आएगा, n minus one n minus two से लेकर कितना हो जाएगा n minus r plus one, okay, divided by ये हो जाएगा आर फैक्टोरियल इंटू एक्स की पावर कितना हो जाएगा आर एंड सो ऑन, ठीक है ना। ये अप टू कहाँ तक जाएगा, इनफाइनाइट तक जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो इसका टर्म है इसी को हम क्या बोलते हैं, जनरल टर्म बोलते हैं, ठीक है ना। इसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, टी आर प्लस वन से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप ध्यान में रखें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो मॉड एक्स आ, की जो वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, लेस देन वन होनी चाहिए, तभी जाके ये फॉर्मूला आपका क्या है, वैलिड है, अदरवाइज ये इनवैलिड हो जाता है, ठीक है। तो अब इसको हम थोड़ा सा इसके बारे में हम कुछ और चीज़ें जैसे हम इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एक चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, जैसे सपोज करो एक्स प्लस ए की पावर एन का मुझे एक्सपेंशन करना है, तो यहाँ पर आप ये चीज़ को ध्यान में रखेंगे कि एक्स की जो वैल्यू है वो आपकी ग्रेटर देन ए है, ठीक है, या आपकी वो लेस देन ए है, ठीक है ना। आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। तो जैसे सपोज करो मैं कहता हूँ कि x की वैल्यू, सपोज करो मैं पहला केस बनाता हूँ, x की वैल्यू अगर आपकी ग्रेटर देन ए है तो आप क्या करेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या होना चाहिए, अगर x की वैल्यू ग्रेटर देन ए है तो a by x should be आपका क्या होना चाहिए, लेस देन वन होना चाहिए, ठीक है ना। तो a by x अगर लेस देन वन है तो आप इस केस में आप क्या करेंगे कि x प्लस ए की पावर n को जब आप एक्सपेंड करने जाएंगे तो आप इसको इस टाइप की फॉर्म में लिखना चाहते हैं, तो आपको क्या कॉमन लेना चाहिए, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि मॉड x की value should be less than one होनी चाहिए, यानी जो इधर वाला जो पार्ट है वो क्या होना चाहिए, लेस देन वन होना चाहिए। तो कौन लेस देन वन है, a upon x less than one है, तो आपको क्या कॉमन लेना चाहिए, x की पावर n कॉमन लेना चाहिए। तो ये बन जाएगा one plus a upon x की पावर एन, ठीक है ना। आप ध्यान में रखें कि x की वैल्यू ग्रेटर देन ए है तो a अपॉन एक्स ही क्या आपका क्या होगा, लेस देन वन होगा। अगर आपने इसमें से a कॉमन ले लिया तो ये फॉर्मूला आपका डिफाइंड नहीं होगा। अब आप इसको क्या कर सकते हैं, इस फॉर्मूले की मदद से आप इसको क्या कर सकते हैं, एक्सपेंड कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा x की पावर n, तो देखिए अब यहाँ पर आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा one plus n a upon x plus n into n minus one upon two factorial, फिर इसके बाद क्या हो जाएगा a upon x square, a upon x का होल स्क्वायर एंड सो ऑन, ठीक है ना। अब देखिए केस अगर सेकंड, केस सेकंड की बात करें, अगर सपोज करो x की वैल्यू लेस देन a है तो उस केस में क्या होगा, अगर x की वैल्यू लेस देन a है तो x अपॉन a आपका क्या होगा, लेस देन वन होगा। तो जब आप x प्लस ए की पावर n को जब आप एक्सपेंड करने जब जाएंगे तो यहाँ पर आपने a कॉमन लेना है। तो अगर आप a कॉमन लेंगे तो बाहर से क्या आ जाएगा, a की पावर n हो जाएगा और ये हो जाएगा वन प्लस एक्स अपॉन ए की पावर n, जो कि इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग है, यानी x अपॉन ए की जो वैल्यू है वो लेस देन वन है। Now you can expand it, ठीक है ना। अगर यहाँ पर आप x कॉमन लेते तो ये फॉर्मूला गलत हो जाता है, इनवैलिड हो जाता है, ठीक है ना। तो a की पावर n, अब यहाँ पर इसको आप खोल सकते हैं one plus n into x upon a plus n into n minus one upon two factorial x upon a का होल स्क्वायर, और ये चलता रहेगा, ठीक है ना। तो ये जो पॉइंट्स हैं इनको आपने बहुत अच्छे से समझना है और सीखना है। So this is the binomial theorem for any index. Next बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स इसकी मदद से हम और भी फॉर्मूले बना सकते हैं। जैसे सपोज करो मुझे वन प्लस एक्स की पावर माइनस एन का फॉर्मूला बनाना है, तो आपने क्या करना पड़ेगा, इस फॉर्मूले में एन को किससे रिप्लेस कर देना पड़ेगा, माइनस से रिप्लेस कर देना पड़ेगा, ठीक है ना। इसी तरह से अगर आप यहाँ माइनस रखेंगे, यहाँ पर भी माइनस रखेंगे तो माइनस माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये n into n plus one हो जाएगा। ओके, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि आप यहाँ पर फिर यहाँ पर माइनस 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 हो जाएगा तो माइनस तीनों में से कॉमन आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, तीन बार माइनस है तो क्या आ जाना चाहिए, माइनस, लेकिन ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, ठीक है ना। इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अब इसी तरीके से इसका अगर आप जनरल टर्म निकालेंगे तो जनरल टर्म हो जाएगा भाई माइनस वन की पावर are, क्योंकि इतने माइनस यहाँ से कॉमन आएंगे, लेकिन ये सारे के सारे किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, प्लस में कन्वर्ट हो जाएंगे। इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से हम इसका जनरल टर्म फाइंड आउट कर सकते हैं, आर फैक्टोरियल एक्स की पावर are, और इस तरह से चलता रहेगा, ठीक है ना। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसी तरह से अगर एक्स को मैं माइनस एक्स से मैं रिप्लेस कर दूँ तो यहाँ पर हो जाएगा वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन का हम फॉर्मूला फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एक्स को किससे रिप्लेस कर देना है, माइनस एक्स से अगर आप रिप्लेस कर दें तो देखिए ये फॉर्मूला बहुत ईजी हो जाएगा, ये हो जाएगा वन प्लस हो जाएगा वन प्लस एन एक्स, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा आपका प्लस आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर तो प्लस है ही, और यहाँ पर भी आपका क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा। इसी तरह से देखो यहाँ पर भी आप x की जगह पे माइनस एक्स रखेंगे तो माइनस वन की पावर आर माइनस वन की पावर आर, तो माइनस वन की पावर टू आर, जो कि इसको क्या बना देगा, पॉजिटिव बना देगा। तो इसका जो जनरल टर्म हो जाएगा n into n plus one, n plus two से लेकर n minus r plus one upon r factorial x की पावर आर, ठीक है ना। तो इस फॉर्मूले को आप बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आप और भी कई सारे फॉर्मूलों को निकाल सकते हैं। x की अगर आप n की वैल्यू को रखें तो देखिए अगर आप यहाँ पर n की जगह पे माइनस, अगर मैं n की जगह पे वन रख दूंगा तो यहाँ पर ये फॉर्मूला बन जाएगा one minus x plus x square, ठीक है ना, क्योंकि आप यहाँ पर रखेंगे तो one plus one plus one into two divided by two factorial ये हो जाएगा वन टू थ्री, जो कि थ्री फैक्टोरियल से कट जाएगा। फिर ये हो जाएगा आपका माइनस एक्स क्यूब। तो इस तरीके से आपकी ऑल्टरनेट सीरीज आ जाएगी, ठीक है ना। और यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन की पावर आर एक्स की पावर आर, ठीक है ना। इसी तरीके से दोस्तों अगर आप एन की जगह पर आप टू रख देंगे तो यहाँ पर आप दूसरा फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं, ये हो जाएगा वन माइनस टू एक्स, फिर यहाँ पर रखेंगे टू इंटू थ्री, टू से टू कट जाएगा तो ये बच जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। इसी तरीके से अगर यहाँ पर भी रखेंगे देखिए हो जाएगा भाई टू थ्री, इसके बाद आ जाएगा फोर, तो टू थ्री फोर, इसके बाद ये थ्री फैक्टोरियल से कैंसिल आउट हो जाएगा तो यहाँ पर बच जाएगा आपका फोर, तो फोर एक्स क्यूब, और ये फोर एक्स की power sorry four four x cube हो गया है, और इसी तरीके से ये चलता रहेगा, ठीक। और यहाँ पर आ जाएगा माइनस वन की पावर are, क्योंकि ऑल्टरनेट पे है, इंटू आपका कितना हो जाएगा आर प्लस वन एक्स की पावर are, ठीक। इसी तरीके से आप इस पर भी एन की वैल्यू वन टू थ्री करके और भी फॉर्मूले बना सकते हैं। जैसे आप वन माइनस एक्स की पावर माइनस वन है, इसका फॉर्मूला बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, एन की जगह पे वन रखना पड़ेगा यहाँ पर, तो ये हो जाएगा वन प्लस एक्स, फिर यहाँ पर हो जाएगा x square plus x cube से लेकर आपका कितना हो जाएगा एक्स की power r and so on, ठीक। इसी तरह से अगर आप इसी फॉर्मूले में अगर आप एन बराबर अगर आप टू रख देंगे तो टू रखेंगे तो ये बन जाएगा one plus two x plus three x square से लेके लास्ट में आपका कितना हो जाएगा आर प्लस वन एक्स की पावर are, और ये चलता रहेगा, ठीक। तो दोस्तों दे आप देख सकते हैं कि ये अगर आपको BINOMIAL THEOREM अगर अच्छे से आता है, अगर आपको उसकी प्रैक्टिस है, तो आप कितनी ईजिली इन सीरीज़ को बहुत आसानी से बना सकते हैं और ये फॉर्मूले बाद में आपको बहुत इजीली याद भी हो जाएंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों ये टॉपिक अब ख़त्म हो चुका है। इसके बारे में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे BINOMIAL THEOREM के, हमने उसके बारे में डिस्कस कर लिया है। अब इसकी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम इसके बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यू के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अगर आपको हमारा काम ज़रा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।